यह है गाइस 2023 की newly launch Bajaj Pulsar N160 OBD2 E20 का न्यू Sky Blue Colour. आज मैं इस बाइक का फुली डिटेल्स में रिव्यू करने वाला हूँ। तो आज हम बात करेंगे इस बाइक के न्यू फीचर्स एंड अपडेट्स के बारे में, साथ ही में प्राइस बढ़ने के बाद इस बाइक की अब ओवरऑल ऑन रोड प्राइस क्या है, माइलेज कितना देती है, टॉप स्पीड कितनी है, सारी जानकारी दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल्स में देने वाला हूँ। Before we start this review special thanks to Vetran Bajaj. अगर आपको बजाज का कोई भी प्रोडक्ट देखना है तो शोरूम की सारी कॉन्टैक्ट एंड डिटेल्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। So we can start this review. Start करते हैं वॉक अराउंड से। एक बार आप इस बाइक का साइड लुक चेकआउट कर लो। कुछ इस टाइप का इस बाइक का साइड लुक है। सबसे पहले अपडेट की बात की जाए तो अभी आपको इस बाइक के अंदर न्यू Sky Blue Colour मिलता है, जो कि देखने के लिए इस बाइक को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक देता है। काउल के ऊपर अभी आपको न्यू एन वन सिक्सटी की ब्रांडिंग मिलती है। दूसरे अपडेट की अगर हम बात करें तो टैंक कैप के ऊपर अभी आपको ई ट्वेंटी सपोर्ट की बैजिंग मिलती है, यानी ये जो bike twenty percent ethanol and eighty percent petrol से चलेगी। अभी हम बात करते हैं इस बाइक की की के बारे में, तो कुछ इस टाइप की इस बाइक की की है। की के ऊपर यहाँ पर आपको बजाज का लोगो मिलता है। बाकी ये है इस बाइक का की पॉइंट। अभी हम बात करते हैं इस बाइक के फ्रंट लुक के बारे में, तो एक बार आप इस बाइक का फ्रंट लुक चेकआउट कर लो। कुछ इस टाइप का इस बाइक का फ्रंट लुक है। स्टार्ट करते हैं फ्रंट से, तो फ्रंट में यहाँ पर हमें मैट ब्लैक कलर की फिनिशिंग मिलती है। बाकी बीच में हमारे लगेगी नंबर प्लेट। इंडिकेटर्स की अगर हम बात करें तो साइड में यहाँ पर हमें हेलोजन इंडिकेटर्स का सेटअप मिलता है, जो कि हेलोजन बल्ब के साथ आते हैं। तो एक बार आप इसका लुक देख सकते हैं। बीच में यहाँ पर आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग मिलती है। साइड ग्राफिक्स की अगर हम बात करें तो साइड में हमें silver and lemon green colour के साथ ग्राफिक्स मिलते हैं, जो कि इस बाइक को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक देते हैं। फ्रंट में आपको आई शेप एलईडी डीआरएल्स का सेटअप मिलता है, जो कि बहुत ही अच्छा है। हेडलाइट की अगर हम बात करें, इसके अंदर आपको B I functional projector headlight का सेटअप मिलता है, जो कि नाइट के अंदर इसकी विजिबिलिटी दोस्तों आपको बहुत ही अच्छी मिलेगी। एक बार आप इसकी बीम चेकआउट कर लो, तो कुछ ऐसी इसकी बीम है। तो ये है इस बाइक का ओवरऑल फ्रंट लुक। अभी हम बात करते हैं इस बाइक के सस्पेंशन के बारे में। सस्पेंशन की बात की जाए तो फ्रंट में आपको 37 एम एम डायमीटर के टेलीस्कोपिक फोर सस्पेंशन का सेटअप मिलता है। सस्पेंशन के साइड में इसके रिफ्लेक्टर है, जो कि सेफ्टी के लिए बहुत ही अच्छी बात है। मडगार्ड की अगर हम बात करें तो फ्रंट में यहाँ पर हमें फाइबर बॉडी के साथ इस बाइक का मडगार्ड मिलता है, जो कि ड्यूअल टोन कलर के साथ आता है। मडगार्ड के क्वालिटी की बात की जाए तो काफ़ी प्रीमियम इसकी क्वालिटी है। बाकी साइड में आपको मैट ब्लैक कलर की फिनिशिंग मिलती है। बाकी मडगार्ड के साइड में ड्यूअल चैनल एबीएस की ब्रांडिंग है। टायर्स की बात की जाए तो फ्रंट में आपको हंड्रेड बाई एटीन सेवनटीन के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, जो कि 17 इंच ब्लैक कलर के एलॉय सेटअप के साथ आते हैं। एक बार आप इसके साइज चेकआउट कर लो। 17 इंच का इसका एलॉय सेटअप है। टायर्स के ऊपर कुछ इस टाइप के इसके ग्राफिक्स है, जो कि silver and sky blue colour के। फ्रंट टायर की विड्थ की बात की जाए तो काफ़ी अच्छी इसकी ग्रिप एंड विड्थ है।
ब्रेकिंग की बात की जाए तो फ्रंट में आपको 300 हंड्रेड mm का डिस्क मिलता है, जो कि एबीएस के साथ आता है। बाकी ये है इसके एबीएस की रिंग। साइड में आपको ग्रीमेका के कैलिपर्स मिलते हैं, जो कि बहुत ही अच्छे कैलिपर्स है। हैंडल बार की बात की जाए तो इस बाइक के अंदर आपको सिंगल पाइप हैंडल बार मिलता है, जो कि थोड़ा बहुत उठा हुआ है। कुछ इस टाइप के इस बाइक के मिरर से, जो कि आपको मैट ब्लैक कलर के साथ मिलते हैं। इसकी डिज़ाइन आप देख लो। बार एंड यहाँ पर में मेटल बॉडी के साथ मिलते हैं। बाकी इस बाइक का क्लच जो है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है। आग में इस बाइक का पासिंग स्विच है। बाकी ये इस बाइक का लो बीम और हाई बीम स्विच, नीचे इस बाइक का turn indicator switch and on switch. Silver finishing के साथ इस बाइक का जो हैंडल बार है, जो कि थोड़ा बहुत ऊपर उठा हुआ है। उस साइड की लुक की बात की जाए तो ये इस बाइक का ब्रेक लीवर, बाकी उसी टाइप के bar ends, accelerator, engine kill switch, main headlight on off switch और नीचे इस बाइक का सेल्फ स्टार्ट स्विच है। Semi digital meter console setup के साथ ये बाइक आती है। कुछ इस टाइप से इसका मीटर कंसोल जो है वो ऑन होता है। इंडिकेशंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको साइड स्टैंड की इंडिकेशन, बाकी टर्न इंडिकेटर की लाइट, हाई बीम पासिंग की लाइट, साइड में आपको आरपीएम लिमिट की लाइट मिलती है और यहाँ पर आपको एबीएस की लाइट, साइड में टर्न इंडिकेटर की लाइट और न्यूट्रल की लाइट मिलती है। लेफ्ट हैंड साइड में आपको low battery indicator, oil indicator और चेक इंजन की लाइट मिलती है। बीच में इस बाइक का आरपीएम मीटर है, जो कि आपको फुली एनालॉग के साथ मिलता है। डिस्प्ले के अंदर आपको gear shift indicator, speedometer, odometer, time clock, trip meter and side में इसका डिजिटल फ्यूल गेज है। और भी फीचर्स की बात की जाए तो मोड के बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको trip one, trip two, D T E यानी डिस्टेंस टू एम्प्टी फीचर और ओडोमीटर, कुछ इस टाइप के इसके फीचर्स मिलते हैं। साथ ही में इसके अंदर आपको ए एफ ई यानी average fuel economy, real time mileage indicator, service due reminder, कुछ इस टाइप के इसके फीचर्स मिलते हैं। फ्यूल टैंक की बात की जाए तो इस बाइक के अंदर आपको 14 लीटर्स का फ्यूल टैंक मिलता है। जैसा मैंने कहा कि टैंक कैप के ऊपर अभी आपको ई ट्वेंटी सपोर्ट की बैजिंग मिलती है। सिल्वर फिनिशिंग के साथ इस बाइक का जो है फ्यूल कैप है, जो कि मेटल बॉडी का है। इसके अंदर आपको यूएसबी चार्जिंग पोर्ट का ऑप्शन भी मिलता है। ट्रैवलिंग करते समय आप अपना स्मार्टफोन जो है आराम से चार्ज कर सकते हैं। टैंक के साइड लुक की बात की जाए तो कुछ इस टाइप का इसका साइड लुक है। टैंक के साइड में अभी आपको सिल्वर फिनिशिंग के साथ पल्सर की ब्रांडिंग मिलती है। ग्रे कलर के साथ इसके ऊपर आपको ग्राफिक्स मिलते हैं। Sky Blue Colour के साथ इस बाइक का फ्यूल टैंक है। इसके अंदर आपको ग्लिटरी कलर का इफेक्ट मिलता है, जो कि देखने के लिए बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव लगता है। फ्यूल टैंक के साइड में आपको ड्यूअल टोन कलर के साथ ग्राफिक्स मिलते हैं। साइड में silver and lemon green colour के साथ ग्राफिक्स है। बाकी ये है इसके एयरवेंट्स और इसके साइड में उसी टाइप के इसके ग्राफिक्स है, जो कि ड्यूअल टोन कलर के है।
फुल्ली मेटल बॉडी के साथ इस बाइक का आपको फ्यूल टैंक मिलता है। इस बाइक के अंदर आपको स्प्लिट टाइप सीट मिलती है, जो कि इसकी कुशनिंग जो है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। 795 mm इसकी सीट हाइट है। सीट के बीच में पल्सर की ब्रांडिंग है। बाकी कंफर्ट जो है आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा। सीट का साइड लुक एक बार आप चेकआउट कर लो। बाकी अभी हम बात करते हैं इस बाइक के साइड पैनल के बारे में। तो फुली फाइबर बॉडी के साथ इस बाइक का जो साइड पैनल है, ये वाला पार्ट आपको फाइबर बॉडी के साथ मिलता है। बाकी ये भी फाइबर बॉडी का है। ये है इसके air vents. Dual tone colour के साथ इस बाइक का आपको साइड पैनल मिलता है। नेक्स्ट अपडेट की बात की जाए तो काउल के ऊपर अभी आपको न्यू एन वन सिक्सटी की ब्रांडिंग मिलती है, जो कि ब्लैक कलर की है। इसके ऊपर आपको ड्यूअल टोन कलर के ग्राफिक्स मिलते हैं। काउल के नीचे इस बाइक का आपको सीट लॉक मिलता है। यहाँ से आप इसके सीट को ओपन कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं इस बाइक के साइड लुक से। तो कुछ ऐसा इस बाइक का साइड लुक है। स्टार्ट करते हैं इंजन के फ्रंट से। इंजन के फ्रंट में इस बाइक की रेडिएटर ऑयल कूलिंग सिस्टम है, जो कि हमारे इंजन को ठंडा करेगी। यह है इस बाइक का कैटेलिटिक कन्वर्टर। सेफ्टी के लिए साइड में इस बाइक का क्रैश गार्ड है, जो कि आपको फुल्ली मेटल बॉडी के साथ मिलता है। नीचे इस बाइक का इंजन काउल है, जो कि आपको फाइबर बॉडी के साथ मिलता है। इसके ऊपर आपको डुअल टोन कलर के ग्राफिक्स मिलते हैं। इसकी भी क्वालिटी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। 165 mm तक का इसके अंदर आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, जो कि यार बहुत ही अच्छी बात है। नेक्स्ट अपडेट की बात की जाए तो अभी आपको इसके अंदर B S six phase two यानी O B two E twenty F engine मिलता है। इसके अंदर आपको 164.82 सीसी का single cylinder four stroke two valve oil cooled O B two E twenty F engine मिलता है, जो कि प्रोड्यूस करता है 16 पी एस की पावर और 14.65 एन एम तक का टॉर्क। साइड में इसका गियर मैनुअल है। Total five speed gear box setup के साथ ये बाइक आती है। बाकी ये इस बाइक के एडजस्टेबल राइडर फुटरेस्ट, जो कि रबर पैडिंग के साथ आते हैं। नीचे इस बाइक का single stand and double stand है, जो कि side stand engine cut off sensor के साथ आता है। सेफ्टी के लिए side stand engine cut off sensor बहुत ही अच्छी बात है। बाकी साइड में इस बाइक के एडजस्टेबल पिलियन फुटरेस्ट है, जो कि मेटल बॉडी के है। यह है इस बाइक का मड फ्लैपर, जो कि आपको फाइबर बॉडी के साथ मिलता है। और यह है इस बाइक का टायर हगर। इस बाइक के अंदर आपको ओपन चेन कवर सेट मिलता है, जो कि फाइबर बॉडी का है। नीचे इस बाइक का बॉक्स कटिंग स्विंग आर्म है, जो कि आपको फुल्ली मेटल बॉडी के साथ मिलता है। बाकी इसके ऊपर टायर प्रेशर की इंफॉर्मेशन है। यह है इस बाइक का चेन स्प्रॉकेट। सेफ्टी के लिए साइड में इस बाइक का सारी गार्ड है, जो कि आपको फुल्ली मेटल बॉडी के साथ मिलता है। मैट ब्लैक कलर के साथ इस बाइक का जो है सारी गार्ड है। इस बाइक के रियर में आपको टायर हगर मिलता है, जो कि फुल्ली फाइबर बॉडी का है। इसकी भी क्वालिटी दोस्तों काफी ज्यादा प्रीमियम है। स्टार्ट करते हैं इस बाइक के रियर से। तो रियर में इस बाइक के स्प्लिट टाइप ग्रैब रेल से, जो कि आपको सिल्वर फिनिशिंग के साथ मिलते हैं। इस बाइक के रियर में आपको स्प्लिट एलईडी टेल लाइट का सेटअप मिलता है, जो कि फुल्ली एलईडी टेल लाइट है। साइड में उसी टाइप के हेलोजन इंडिकेटर से, जो कि हेलोजन बल्ब के साथ आते हैं। बीच में इस बाइक का नंबर प्लेट रिफ्लेक्टर है, जो कि हेलोजन बल्ब के साथ आता है। बाकी सेफ्टी के लिए और एक इसका रिफ्लेक्टर है। बीच में हमारे लगेगी नंबर प्लेट, यहाँ पर आप देख लो। ओवरऑल कुछ इस टाइप का इस बाइक का रियर लुक है।
रियर टायर की विड्थ की बात की जाए तो काफ़ी अच्छी इसकी ग्रिप एंड विड्थ है। स्टार्ट करते हैं इस बाइक के अपोजिट साइड के लुक से। तो अपोजिट साइड से इस बाइक का जो है सेमी लुक है, टैंक के ऊपर आपको उसी टाइप की पल्सर की ब्रांडिंग एंड काउल के ऊपर आपको उसी टाइप की एन वन सिक्सटी की ब्रांडिंग मिलती है। स्टार्ट करते हैं इंजन के फ्रंट से। तो इंजन के फ्रंट में इस बाइक का सिंगल हॉर्न का सेटअप है। एक बार आप इसके हॉर्न की आवाज़ सुन लो। नीचे इस बाइक का इंजन गार्ड है जो कि आपको फुल्ली फाइबर बॉडी के साथ मिलता है। ड्यूअल टोन कलर के साथ इसके ऊपर ग्राफिक्स है। साइड में इस बाइक का क्रैश गार्ड है जो कि मेटल बॉडी का है। इंजन के ऊपर आपको डी टी एस से ट्विन स्पार्क की ब्रांडिंग मिलती है। फुल्ली मैट ब्लैक कलर के साथ इस बाइक का जो इंजन है, यहाँ से आप इसके ऑयल की क्वालिटी को चेक कर सकते हैं और यहाँ से आप इसके इंजन ऑयल को फिलअप कर सकते हैं। उसी टाइप का इस बाइक का जो साइड पैनल है जो कि फाइबर बॉडी का है। यह है इस बाइक का ब्रेक लीवर। साइड में उसी टाइप के एडजस्टेबल राइडर फुटरेस्ट जो कि रबर पैडिंग के साथ आते हैं। और यह है इस बाइक के एडजस्टेबल पिलियन फुटरेस्ट। यह है इस बाइक का अंडर बेली एग्जॉस्ट जो कि आपको फुल्ली मेटल बॉडी के साथ मिलता है। सस्पेंशन की बात की जाए तो रियर में आपको एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन का सेटअप मिलता है। खराब राशि के ऊपर सस्पेंशन आपको काफ़ी अच्छा कंफर्ट देने वाले है, तो एडजस्टेबल इसके सस्पेंशन है। ब्रेकिंग की बात की जाए तो रियर में आपको 230 mm का डिस्क सेटअप मिलता है जो कि एबीएस के साथ आता है। यानी इस बाइक के आगे और पीछे में आपको एबीएस मिलता है, यानी कि ये जो bike dual channel ABS setup के साथ आती है। टायर साइज की अगर हम बात करें तो रियर में आपको 130 बाई सेवनटीन सेवनटीन के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं जो कि 17 इंच ब्लैक कलर के एलॉय सेटअप के साथ आते हैं। यहाँ पर आप इसकी साइज चेकआउट कर लो, 130 बाई सेवनटीन सेवनटीन के ट्यूबलेस टायर है। टायर्स के ऊपर आपको कुछ इस टाइप के इसके ग्राफिक्स मिलते हैं जो कि silver and sky blue colour के हैं। तो गाइस इस बाइक के सारे अपडेट्स इस वीडियो के अंदर मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किए। माइलेज की बात की जाए तो 45 के एम पी एल तक ये बाइक आपको माइलेज देगी। टॉप स्पीड की बात की जाए तो 125 के एम पी एच की ये बाइक आपको टॉप स्पीड देगी। इस बाइक के बेसिक बॉडी डायमेंशन एक बार आप डिस्प्ले के ऊपर देख लो। वन लाख थर्टीन थाउजेंड इसकी एक शोरूम प्राइस है और one lakh sixty two thousand इसकी ऑन रोड प्राइस है। अभी जो है आप इस बाइक का एग्जॉस्ट नोट सुन लो।